नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। आप सभी को मालूम है कि संघ लोक सेवा आयोग ने आईएएस 2021 की परीक्षा के लिए तिथियों को घोषित कर दिया है। ऐसे में अब से सिर्फ आठ माह का ही समय आपके पास तैयारी के लिए सुरक्षित है। सिविल सेवा परीक्षा में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों ही लिहाज से सामान्य अध्ययन एक बड़ी चुनौती होता है। इसी चुनौती का सामना करने के लिए श्रेष्ठ व अनुभवी शिक्षकों की टीम के साथ टारगेट विद आलोक इंस्टीट्यूट में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच 10 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है। आपकी पूरी तैयारी करवाने के लिए इस बैच की अवधि आठ महीने होगी। हम सिर्फ पढ़ाते नहीं बल्कि प्रशासनिक अधिकारी की तरह सोचने की क्षमता को भी विकसित करते हैं, ताकि बेहतर तरीके से कम समय में प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को तैयार किया जा सके। आलोक सर के कुशल निर्देशन में 1125 घंटे की कक्षा सटीक रणनीति के साथ देश के सर्वश्रेष्ठ विशेषज्ञों की टीम एक मंच पर बहुत ही न्यूनतम शुल्क में। हमारे कक्षा कार्यक्रम में प्रारंभिक परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं सीसेट और मुख्य परीक्षा के तहत सामान्य अध्ययन एवं निबंध शामिल है। यहाँ आपको मिलेगा प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए सभी टॉपिक का विस्तृत कवरेज, सभी टॉपिक अंतर विषयक समझ के साथ मुख्य परीक्षा के लिए लाइव कक्षाएं, एनिमेशन और पावर पॉइंट तकनीक के साथ प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए अलग-अलग हस्तलिखित एवं सारगर्भित नोट्स, सीसैट की कक्षाओं का संपूर्ण कार्यक्रम, लेखन शैली के लिए विशेषीकृत सत्र, अखिल भारतीय स्तर पर टेस्ट सीरीज सुविधाएं। तो ज्वाइन करिए आलोक सर के कुशल निर्देशन में आईएएस टारगेट ऑनलाइन बैच। हमारे कार्यक्रम से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। और अब खबरों की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में केंद्र सरकार ने चुनावी बाॅण्ड की बिक्री को दी मंजूरी। चुनाव आयोग द्वारा आवंटित खाते में होता है चुनावी बाॅण्ड का लेन देन, एक प्रकार का गुप्त दान होता है चुनावी बाॅण्ड। नाइजीरिया में आखिरी मामले के बाद डब्ल्यूएचओ ने अफ्रीका को घोषित किया पोलियो मुक्त। 2016 में देखा गया था अंतिम मामला। भारत 2014 में ही घोषित हो चुका है पोलियो मुक्त। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। आने वाले अक्टूबर नवंबर में बिहार विधानसभा चुनाव होगा, जिसमें केंद्र सरकार ने चुनावी बाॅण्ड के बिक्री की अनुमति दे दी है। चुनावी बाॅण्ड अधिकतम एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़ के गुणकों में जारी किया जाने वाला राजनीतिक दलों को दान देने की एक वित्तीय व्यवस्था है।
आपको बता दें कि ऐसे किसी बॉन्ड को जारी करने और भुनाने के लिए भारतीय स्टेट बैंक को अधिकृत बैंक बनाया गया। ऐसा कोई बॉन्ड जारी करने की तारीख से पंद्रह दिनों के भीतर पंजीकृत राजनीतिक पार्टी के दिए गए खाते में प्रतिदेय होता है। यह खाता धारक को निर्वाचन आयोग द्वारा जारी किया जाता है। दरअसल जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए कहता है कि अधिनियम के तहत पंजीकृत प्रत्येक राजनीतिक पार्टी और हालिया लोकसभा या राज्यसभा चुनाव में कम से कम एक प्रतिशत मत हासिल करने के बाद निर्वाचन आयोग एक सत्यापित खाता आवंटित करता है और इसी खाते के माध्यम से किसी भी चुनावी बाॅण्ड का लेन देन किया जाता है। चुनावी बाॅण्ड कोई भी व्यक्ति खरीद सकता है। ऐसा बाॅण्ड जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर के महीनों में प्रत्येक 10 दिनों की अवधि में खरीद के लिए उपलब्ध होता है। यह बॉन्ड कोई व्यक्ति अकेले ही नहीं बल्कि अन्य व्यक्तियों के साथ संयुक्त रूप से भी खरीद सकता है, लेकिन बॉन्ड पर दाता का नाम नहीं लिखा जाता। मतलब साफ है कि न तो दान देने वाला और न ही राजनीतिक दल यह बताने के लिए बाध्य हैं कि यह दान किससे आता है। इसी लिहाज से साल 2019 में सर्वोच्च न्यायालय ने माना कि जिन राजनीतिक दलों को चुनावी बाॅण्ड के माध्यम से दान किया जाता है, निर्वाचन आयोग को विवरण देना होगा। यह व्यवस्था संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत राजनीतिक जानकारी की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार की भी अवहेलना करती है। इतना ही नहीं, इस व्यवस्था से अनेक प्रकार की अनियमितताएं भी होती हैं। जागरूकता अभियानों के जरिए इसमें आवश्यक परिवर्तन किया जा सकता है। डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अफ्रीका को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया। दरअसल डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका के आखिरी देश नाइजीरिया के पोलियो मुक्त घोषित होने के बाद 25 अगस्त को पूरे अफ्रीका महाद्वीप को पोलियो से मुक्त घोषित कर दिया। आपको बता दें कि अभी अफ्रीकी देश नाइजीरिया में ही पोलियो का वायरस बचा था, लेकिन बीते चार सालों से पोलियो का एक भी मामला नहीं देखने को मिला। इस बाबत डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका को पोलियो मुक्त घोषित किया। गौरतलब है कि डब्ल्यू एच ओ ने साल 1988 में वैश्विक पोलियो उन्मूलन पहल यानी जी पी आई की शुरुआत की थी। पहल की शुरुआत से लेकर अब तक कमोबेश पूरी दुनिया से पोलियो को खत्म किया जा चुका है। अफ्रीका के पोलियो मुक्त होने के बाद अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान ही ऐसे देश हैं जहां पोलियो के वायरस सक्रिय हैं। गौरतलब है कि यह दूसरी बार है जब अफ्रीका में किसी वायरस को खत्म किया गया। अभी चार दशक पहले ही अफ्रीका में चेचक को पूरी तरह से खत्म किया गया था। इन सब के बावजूद अफ्रीका महाद्वीप की विशाल आबादी और कमजोर निगरानी प्रणाली की वजह से पोलियो के छिटपुट मामले के आने की संभावना से नकारा नहीं जा सकता। लेकिन जब किसी देश में किसी बीमारी का चार साल तक कोई मामला नहीं आता तो उस देश को उस बीमारी से मुक्त घोषित कर दिया जाता है।
भारत को 27 मार्च 2014 को पोलियो मुक्त घोषित किया गया था। गौरतलब है कि पोलियो वायरस से फैलने वाला एक रोग है। यह रोग सामान्यतः बच्चों को होता है, लेकिन होने को तो यह बीमारी किसी को भी हो सकती है। पोलियो वायरस संक्रमण से फैलता है। इसका संक्रमण मुख्य रूप से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फेको मौखिक मार्ग के जरिए होता है। यह रोग पानी या मल पदार्थ, अस्वच्छ भोजन के साथ जल के संक्रमण से हो सकता है। इस गंभीर बीमारी के संक्रमण से शरीर के अंगों में विकलांगता आ सकती है। बचाव ही इस बीमारी का इलाज है, क्योंकि इसके लकवापन को ठीक नहीं किया जा सकता। यह एक लाइलाज बीमारी है। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र। हाल ही में ओडिशा के मलकानगिरी जिले के पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले बोंडा जनजाति के लोगों को कोरोना से संक्रमित पाया गया। आपको बताते चलें कि बोंडा मुंडा नृजातीय समूह से संबंधित एक जनजाति है, जो ओडिशा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश की सीमा के पास दक्षिण पश्चिम ओडिशा के पहाड़ी क्षेत्रों में निवास करती है। यह जनजाति ओडिशा के मलकानगिरी जिले के खैरापुट ब्लॉक की पहाड़ियों में छोटी-छोटी झोपड़ियां बनाकर निवास करती हैं। ये भारतीय संविधान के तहत अनुसूचित जनजाति हैं, जो रेमो के नाम से भी जाने जाते हैं। बोंडा भाषा में रेमो का मतलब लोग होता है। भारत में इनकी आबादी तकरीबन सात हजार के करीब है। ये अपनी विशिष्ट सांस्कृतिक परंपराओं के लिए भी जाने जाते हैं। केंद्र सरकार ने एक अधिसूचना के जरिए राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर परिषद या नेशनल काउंसिल फॉर ट्रांसजेंडर यानी एनसीटी की स्थापना कर दिया है। एनसीटी का गठन ट्रांसजेंडर अधिकारों का संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत किया गया। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष और सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री इसके पदेन उपाध्यक्ष होंगे। एनसीटी सरकार को ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के संदर्भ में नीतियां, कार्यक्रम, कानून और परियोजना तैयार करने के लिए सलाह देगी। साथ ही परिषद ट्रांसजेंडरों को समान अवसर और पूर्ण भागीदारी प्रदान करने से संबंधित नीतियां और कार्यक्रमों के प्रभाव का मूल्यांकन करेगी और उसकी निगरानी भी करेगी। एनसीटी ट्रांसजेंडरों से संबंधित सभी मामलों का संचालन करने वाली सभी सरकारी विभाग के मध्य समन्वय स्थापित करने का भी काम करेगी। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी के कार्यकाल को दो वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने डीआरडीओ अध्यक्ष के रूप में रेड्डी के कार्यकाल के विस्तार को 24 अगस्त को मंजूरी दिया। उन्हें अगस्त 2018 में दो वर्ष के लिए इस पद पर नियुक्त किया गया था। आपको बताते चलें कि डीआरडीओ भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के तहत आने वाला एक संगठन है। यह सैन्य अनुसंधान तथा विकास से संबंधित कार्य करता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। डीआरडीओ का आदर्श वाक्य बलस्य मूलम विज्ञानम है। यह देश की बावन प्रयोगशालाओं का एक नेटवर्क है।
31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात स्थित Statue of unity परिसर में लोक प्रशासन में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार प्रदान करेंगे। इस वर्ष प्रधानमंत्री पुरस्कार योजना का विस्तृत रूप से पुनर्गठन किया गया है। इसका उद्देश्य यह है कि लोक प्रशासन में सेवाओं का अंतरण प्रभावी रूप से करने और जन शिकायतों के माध्यम में प्रशासनिक अधिकारियों के योगदान को मान्यता प्रदान किया जा सके। भारत सरकार के कार्मिक पेंशन और लोक शिकायत मंत्रालय के नियमानुसार इस पुरस्कार का दायरा बढ़ाकर और व्यापक किया गया। इसे इस आशय से किया गया है कि जिलों के विभिन्न क्षेत्रों में उन्मुखी कार्य निष्पादन की पहचान की जा सके। स्वच्छ भारत मिशन को जन आंदोलन के जरिए अपने जिलों में बढ़ावा देने और प्राथमिकता वाले क्षेत्रों को समावेशी ऋण प्रवाह के क्रियान्वयन में उत्कृष्ट योगदान करने वाले जिलाधिकारियों को यह पुरस्कार दिया जाएगा। साथ ही नमामि गंगे कार्यक्रम में उल्लेखनीय योगदान देने वाले जिला स्तरीय अधिकारियों को भी पुरस्कृत किया जाएगा। atmanirbhar bharat की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने स्थानीय स्तर पर प्रवासी मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए हनी मिशन योजना का शुभारंभ किया। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर और सहारनपुर में सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम राज्य मंत्री प्रताप चंद्र सारंगी ने प्रवासी मजदूरों को मधुमक्खी पालन के लिए 700 बक्से वितरित किए। कोविड 19 महामारी के चलते हुए लॉकडाउन में ये प्रवासी श्रमिक देश के विभिन्न राज्यों जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, दिल्ली इत्यादि शहरों में फंस गए थे और हाल ही में अपने गृह राज्य को लौटे हैं। मधुमक्खी पालने में प्रशिक्षित करके इन प्रवासी श्रमिकों को जरूरी उपकरण भी प्रदान किया गया है। इस योजना से शहद उत्पादन तो बढ़ेगा ही, साथ ही इन श्रमिकों को मूल स्थान पर मिले रोजगार से आत्मनिर्भर भी बन सकेंगे। आपको बताते चलें कि ग्रामोद्योग आयोग ने देश के विभिन्न राज्यों में एक लाख पैंतीस हजार मधुमक्खी पालन में प्रयोग होने वाले बक्से वितरित किए हैं। 25 अगस्त को रूस की राजधानी मास्को में आयोजित army 2020 international military and technical forum में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किया गया। इसका आयोजन इसके रक्षा मंत्रालय ने किया था, जो 25 अगस्त से प्रारंभ होकर 29 अगस्त तक चलेगा। भारत ने अपने रक्षा उत्पादन के संबंध में अपनी जानकारियां इस पवेलियन के माध्यम से दी हैं। इस फोरम में तकरीबन 730 से ज़्यादा रूसी हथियार और रक्षा उपकरण प्रदर्शन के लिए रखे गए थे और इसमें विश्व के करीब 70 देशों ने भाग लिया। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज़ बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक बेहतरीन दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।